मिलिय पूर्व विधायक और इस बार बहुचन समाज पार्टी के नाना अरी मर्दन सिंग से ये सदर महोबा से बस्पा के उमिदवार हैं 72 साल के अरी मर्दन सिंग ने कई राजनीतिक छलांगे लगाई है जनता दल समाजवादी पार्टी काउंग्रेस और अब बस्पा सभी बड़ी पार्टिया में रह चुके हैं महोबा को अलग जिला बनाने में अरी मर्दन सिंग की मुख्य भूमिका रही है राजनीती में इतने लंबे सफर के बाद क्या कहना है इनका महोबा के बारे में आपने कहा कि उस खनन में आपने खुद काम किया है और वो इतना चल भी रहा है इस समय और पहाड भी इतने गहरे हो गए है तो आपको क्या लगता है कि वो अभी किस तरह से होना चाहिए और अगर पहाड बंद हो जाएंगे तो किस तरह से आप लोगो रोजगार दिलाने जाएगे अरी मर्दन सिंह पर खुद खरन समद्धी कुछ मुद्धे हैं उनके बारे में क्या कहना है पूर विविधाये का जो कुछ खरनन के मुद्धे का प्राब्लम आपके उपर भी है कुछ ऐसे प्राब्लम तो सभी काती है सायद इस पर मौन रहना ही उन्होंने बहतर समझा महवा में रोजगार का क्या होगा क्या करेंगे इस पर अरी मर्दन जी अपर बहुत ऐसे परिवार है कि उनके पास खेती ही नहीं है तो ऐसे स्थिती में उन्हों के आप किस तरह से मदद करना चाहेंगे अगर आप बिधायक बने और आपकी सरकार आई तो आप क्या करेंगे ज़्यादा ज़्यादे चुट्रड़े और धन्होंने चरवाजाएगे क्या से फर्क है बस्पा अन्य पार्टियों से और क्या लाया अरी मर्दन जी को बस्पा में पस्पा सरकार में गुंडाराज में चलता है कनुंगरा चलता है कुई भी बड़ा से बड़ा मंद्री हो उचिल जाएगा हर जात के बराबर समान दे रही है हर जात की जाती आए उससे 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 पता कि बड़माजी दलों के अस्तिति यह जुरू जान रिपिम सुनना है कि बाप बेड़ा समाजवादी पार्टी में चल रहे गोटालों पर पूर्व विधायक लंबी सुची बेस करते हैं लेकिन बस्पा में नया क्या है इसकी सुची ज्यादा लंबी नहीं है इसमें अरी मर्दन जी की आस प्रश्टता जलकती है या पूरी बस्पा पार्टी की बस्पा की क्या रन नीती है अपने चुनाव को लेकर की अभी तक तो उन्होंने ना कोई एक बस रैली हुए साथ बांदा में बाकी तो उन्होंने इस छेत्र में कुछ किया नहीं है प्रशार प्रशार यह सब जिए अब जब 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 शुरू होगा तब है तुझा चाली हो